Hello friends, happy new year. तो नए साल कल तो काफ़ी अच्छा रहा और आशा करते हैं कि जो 2021 है वो आप सबके लिए अच्छे स्वस्थ लाए और वेल्थ भी लाए। First health then wealth. तो चलिए आज का इस वीडियो में मैं ये बात करने वाला हूं कि दिसंबर 2020 में तो मेरा क्या परफॉर्मेंस रहा फ्रॉम my trades, उसका डिटेल बात करेंगे। और ये भी बात करूंगा कि अगर कोई Cash Secured Put ITM हो जाता है या कोई Future जो आप बाय किए हो वो बाय the expiry date या एक्सपायरी वीक में नीचे चला जाता है तो उस समय हमें क्या करना चाहिए। और तीसरा ये भी बताऊंगा कि the virtue of patience, उसमें क्या फायदा होता है। तो चलिए दोस्तों, तो बिफोर I proceed मैं ये बताना चाहूंगा कि आप लोगों में से जो मेरे से कनेक्ट होना चाहते हैं तो मेरे को टेलीग्राम में फॉलो कर सकते हैं या मेरे ट्विटर में भी फॉलो कर सकते हैं। मैं अपना जो भी ट्रेड्स होते हैं मैं उनको live immediately within 2 minutes all the trades, opening of the trade, initiation of the trade and closing of the trade, सब ट्रेड मैं इसमें पोस्टिंग करता हूं और आप उसे देख सकते हैं। And this is for purely educational purpose. आप इसे देखें और सीखें। बाकी आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर का सहायता लेते हुए आपको जो भी ट्रेड करना है आप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। दिसंबर में क्या रहा मेरा परफॉर्मेंस। दिसंबर में मैं आपको 4 स्लाइड दिखाने वाला हूं दिसंबर का ट्रेड का। ये मेरा पहला स्लाइड है 25 ट्रेड्स। दूसरा स्लाइड अगेन 25 ट्रेड्स। ये रहा तीसरा स्लाइड, वंस अगेन 25 ट्रेड्स इसमें आपको दिखेगा।
और अंत में ये चौथा स्लाइड जिसमें भी 25 ट्रेड्स हैं, तो टोटल ट्रेड्स रहा मेरा 100। आप देख सकते हैं जो मेरा extreme right side of the जो कॉलम है उसमें जो रेड लेटर में नंबर लिखा है 2000 losses. So out of 100 trades that have been closed, 31 resulted in loss. तो पूरा महीना कैसा रहा पिछले महीने का साथ अगर मैं बात करूं तो how was the performance, ये देखिए पिछले नवंबर 20 को मेरा जितने भी ट्रेड हुए थे उसमें मेरा सक्सेस यानी कि जो पॉजिटिव में जो रिजल्ट आया था वो था 65.38%। इस बार थोड़ा सा उससे अच्छा हुआ है, out of 100 69 resulted in profit. और ये रहा असली मुद्दा जिसके लिए हम सब ट्रेड करते हैं। मेरा रिटर्न दिसंबर 2020 में काफी अच्छा रहा 13.85%, जबकि निफ्टी 1 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक उसका जो परसेंटेज ऑफ गेन था 7.8%। सो अगेंस्ट 7.8% लाइक नवंबर इस बार भी अच्छा किया, मार्केट को बीट किया एंड it is 13.85%। अब मैं आपको ले आया हूं मेरा 31 दिसंबर, एज ऑन 31 दिसंबर, जब 1 जनवरी से पहले कितना ओपन पोजीशन था। ये जो स्लाइड आप देख रहे हैं इसमें मैं ओपन पोजीशन दिया हूं कैश सिक्योर्ड पुट्स, सिर्फ 4 ही है कैश सिक्योर्ड पुट्स। आप देखते होंगे जो पहले पहले मेरा कैश सिक्योर्ड पुट्स ज्यादा रहते थे, Covered Call कम रहते थे। आजकल थोड़ा मैं ज्यादा Covered Call ले रहा हूं rather than the cash secured puts, क्योंकि मार्केट काफी बुल ट्रेंड में है, बुल फेज में है, तो यही मौका है। तो Covered Call में अगर आप सही जगह पर एंट्री लेते हो तो इसमें अमाउंट ऑफ प्रॉफिट ज्यादा होता है। वो आप देख सकते हैं जो मेरा पिछला जो चारों स्लाइड दिखाया जो क्लोज हुआ है, तो उसमें जहां Covered Call है उसमें प्रॉफिट ज्यादा आया है और CSP के मुकाबले। लेकिन ध्यान रखिए आप लोग, जब भी हम लोग ट्रेड करते हैं मार्केट सिचुएशन को देखकर ये डिसीजन लेते हैं क्या हम कवर कर लें अगेंस्ट Future और कैश। कैश में तो कोई इशू है नहीं, कवर कर लें अगेंस्ट Future और कैश सिक्योर्ड पुट सेल करें। मेरे हिसाब में जो नए नए इन्वेस्टर बने, नए नए ट्रेडर बने हैं, उनके लिए यद्यपि मैं जहां भी Covered Call लेता हूं उन्हें मैं यही हिदायत दूंगा, instead of directly coming to derivative trade का Future में आप 10% 15% नीचे Cash Secured Put करें, वो थोड़ा सेफ रहता है than buying future at the current price. ये जरूर ध्यान रखिए, क्योंकि जब मार्केट फॉल होगा तो Future में जितना लॉस होगा उससे आप संभल सकना चाहिए। नेक्स्ट मैं आपको दिखा रहा हूं मेरा जो Covered Call अगेंस्ट कैश। वैसे तो और भी मेरा कुछ कैश पोजीशन है जिसके अगेंस्ट में मैं Covered Call ले सकता था, लेकिन अभी तक लिया नहीं हूं। आप पूछेंगे क्यों नहीं लिया। अब देखिए, मैं डॉक्टर रेड्डी में तो लिया हूं। डॉक्टर रेड्डी का है ये 5400 कॉल, अभी जो 5280 जनवरी 1 को क्लोज हुआ उससे काफी ऊंचा है। मेरा जो कैश है अराउंड 4700 सम ऑड में मेरा खरीदा हुआ है, तो इसके लिए काफी गैप है। इसके लिए मैं इसके अगेंस्ट में Covered Call सेल किया हूं। लेकिन मेरे पास रिलायंस के भी कैश है, कैश होल्डिंग है, और HDFC bank का भी कैश होल्डिंग है। लेकिन मैं सोचता हूं कि पिछले बार Q2 जैसा रिजल्ट ना आ जाए जिसमें कि HDFC काफी भागा था लेकिन रिलायंस नीचे आ गया था। So I am just waiting, उनका जब रिजल्ट मुझे पता चल जाएगा रिलायंस का और HDFC bank का, तब मैं Covered Call उसमें सेल करूंगा। आज सेफ्टी के दृष्टि से मैं नहीं कर रहा हूं क्योंकि these are all priced position in anybody's portfolio, तो कोई आप कर सकते हो, लेकिन मैं सोचा कि नहीं, मैं अभी करने का जरूरत नहीं, क्योंकि मेरा return without that also I am getting good profit, so I am not taking any chance there, so I will wait for the result. और ये रहा सबसे इंपॉर्टेंट मेरा covered call against future. There are total 13 pairs, और इसमें मैं लिया हूं रिलायंस में HDFC life, Cadila, iBull, India Bull housing finance, HCL, Bharti Airtel, BPCL, Ambuja cement, Nalco future, Infy, Divi's lab, ICICI bank और जुबिलेंट फूड। जैसे कि आप इसमें देखते हो कि मैं जो पिछले नवंबर रिव्यू वीडियो में या मिड दिसंबर का जो रिव्यू किया था उसमें जो जो सेक्टर मैं बोला था उसी सेक्टर के ये सब शेयर्स हैं। जैसे कि फार्मा एंड IT predominantly ज्यादा है, एंड उसके बाद FM consumer product है, FMCG है, then I also have some public sectors and banks as well. और मुझे लगता है कि जितना भी मेरा ये सिलेक्शन हुआ है, I should be coming out in profit in the month of January. अब I cannot predict, but काफी कन्विक्शन है मुझे इस 13 ट्रेड्स में, इस 13 पेयर ट्रेड से। तो ये रहा मेरा लेखा जोखा जो कि दिसंबर महीना में जो मेरा ट्रेड हुआ था और जनवरी के लिए जो मैं कैरी फॉरवर्ड क्यों जरा जो मेरा जो ओपन पोजीशंस है वो सब मैं आपको दिखाया। तो इसमें से अगर आपको कुछ अच्छा लग रहा है तो आप उसके बारे में सोच सकते हो एंड अपना डिसीजन ले सकते हो। अब मैं आपको बताऊंगा जो कि मुझे कई सारे क्वेरीज आते हैं इन ट्विटर और यूट्यूब का जो कमेंट बॉक्स है उसमें भी काफी क्वेरी आता है एंड ऑल्सो व्हाट्सएप में। तो इसमें कई सारे, उसमें एक जो इम्पोर्टेंट मुद्दा कुछ लोग उठाते हैं वो है जब मार्केट नीचे हो जाता है, डाउन हो जाता है, जब आपका कैश सिक्योर्ड पुट लॉस में आ जाता है इन the money होने के कारण, या आप जो Future बाय किए हो वो बाय the expiry week वो नीचे आ जाता है, तो उस समय करना क्या चाहिए। तो इसके बारे में मैं रिप्लाई यही देना चाहूंगा, before I go to the example what actually I did. तो ये मैं कहना चाहूंगा जो कि मैं पिछले कुछ वीडियो में भी मैं कहा हूं, लेकिन फिर भी मैं रिपीट इसीलिए कर रहा हूं जो लोग नए इस वीडियो को पहले बार देख रहे हैं। तो यही है कि क्या करते हैं आप। मान लीजिए आपके पास एक बहुत अच्छा पोर्टफोलियो है या आपके पास SIP and mutual fund है और मार्केट 40% 50% क्रैश कर जाता है, क्या आप आपका जो बढ़िया जो ब्लू चिप शेयर है उसको आप सेल कर देते हो या आपका जो म्यूचुअल फंड है उसको रिडेम्पशन के लिए भेज देते हो? अगर हाँ, तब मैं आपको बताऊंगा आप बिल्कुल डेरिवेटिव में ट्रेड मत कीजिए और आप स्टॉक मार्केट में बिल्कुल कोई इन्वेस्टमेंट भी मत कीजिए, ट्रेड भी मत कीजिए, क्योंकि यहां तो विनर वही होता है जो उसका लंबा ध्यान रहता है और उसे पता है any drastic drop, a crash in the market is a big opportunity to average out your trades. आपका एवरेज करके जो बहुत अच्छा आपका जो एक पोर्टफोलियो बन जाता है, वेदर इन डेरिवेटिव में या आपके कैश होल्डिंग में, तो उसका मजा तभी आएगा। मेरा पिछले वीडियो में मैं बनाया था कि मार्केट का जो 21 दिसंबर का जो फॉल हुआ था उसमें मैंने क्या किया था और क्या करना चाहिए। तो आप जो इसे देखे नहीं है, मैं उसका स्नैपशॉट दिया हूं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दिया हूं, आप उसे देख लीजिए। और एक इंपॉर्टेंट वीडियो मैंने बनाया था on State Bank of India का एग्जाम्पल लेते हुए, उसमें <clears throat> उसमें मैं कुछ सजेशन दिया था, जो विचार रखा था, उसका भी वीडियो है, आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं जिसका स्नैपशॉट मैं यहां दिया हुआ हूं। उसका लिंक भी मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। तो चलिए मैं दिखाता हूं मेरा दिसंबर महीना में कौन सा ट्रेड लॉस में हुआ था और उसमें मैंने क्या किया। ये देखिए, what I did when my trade in BPCL future was in loss. और ये जो लॉस में Future का एग्जांपल दिखाया हूं, लेकिन जो CSP आपका है वो भी इन the money होता है, तो it will be something like this. उसके बारे में एक दो लाइन मैं बाद में बोल देता हूं। आप देखिए, मेरा जो BPCL का जो Future था वो था 396 रुपीज 80 में मैं एक्वायर किया था, बाय किया था ऑन 3 Decemeber 2020 को। उसके बाद सेम टाइम साइमल्टेनियसली उसी दिन मैं 15 रुपया 90 पैसा में मैं BPCL का 410 का कॉल सेल किया था। So it was a this pair is a covered call. मैं क्यों लिया था ट्रेड? क्योंकि मैं अभी भी BPCL में बुलिश हूं, BPCL जरूर अच्छा करेगा। और बीच बीच में आप लोगों भी सुना होगा, जो बिजनेस चैनल है उन्होंने भी BPCL का काफी रिकमेंडेशन किए हैं और BPCL का because of the disinvestment ये ऊपर जाने का इसका चांस है। सो देखिए, जब एक्सपायरी वीक आया, मैं 28 तारीख को, एक्सपायरी डेट तो था वैसे 31 ऑफ दिसंबर, लेकिन मैं 28 दिसंबर को मुझे लगा कि मेरा जो BPCL का Future में जितना लॉस है और जो मेरा BPCL का जो कॉल सेल किया हूं उसमें जो प्रॉफिट है वो करीब करीब नजदीक आ गया है। So that is the right time I thought to square it off. तो मैंने क्या किया, BPCL का जो Future था उसमें मैं लॉस लिया 27,450 रुपया का, और जो BPCL का जो 410 का कॉल था उसमें मैं प्रॉफिट बुक किया 26,910 रुपया का। सो करीब करीब 700-800 रुपया का ही घाटा हुआ इसमें मुझे। फिर मैंने क्या किया, ये स्लाइड देखिए, मैं उसी दिन उसी 28 तारीख के जनवरी का मैंने Future खरीदा और जनवरी का एक कॉल भी सेल किया। जनवरी का Future मुझे लगा 383 रुपीज। देखिए, मैंने सेल किया था दिसंबर का 381.55, मुझे 1 रुपया 45 पैसा ज्यादा देना पड़ा Future बाय करने के लिए, which is quite natural. जब आप रोल ओवर करते हो अगले महीना के लिए तो आपका कॉस्ट थोड़ा ज्यादा हो जाता है because of roll over. तो रोल ओवर में हमेशा आप देखिएगा, जब भी आप रोल ओवर करते हो एक महीना से दूसरा महीना या 2 महीना पे आगे का, तो हमेशा आपको कुछ प्रीमियम ज्यादा देना पड़ता है। तो इस क्षेत्र में मेरे को 1 रुपी 45 पैसा ज्यादा देना पड़ा। उसके साथ मैं पिछले बार मैं दिसंबर में 410 का कॉल सेल किया था, बट इस बार मैं जनवरी का मैं 400 का कॉल सेल किया हूं, थोड़ा नीचे आ गया हूं एंड इसको मैं सेल किया हूं 15 रुपी 35 पैसा में। फिर आगे देखते हैं कि जनवरी में ये ट्रेड कैसा जाता है and I will do my best so that I come out with a profit ultimately. मेरा दिसंबर का लॉस हुआ है करीब 900 रुपया, तो मेरा प्रॉफिट जब 900 हजार रुपया से ज्यादा होगा then I will say that मेरा जो रिकवरी करना था दिसंबर लॉस का वो पूरा हो गया, और उससे अगर ज्यादा आता है वेल एंड गुड। अब मेरा कोई भी CSP in the money नहीं हुआ था, तो इसीलिए मैं यही कहना चाहूंगा, जब आपका CSP cash secured put in the money हो जाता है, आप दो चीज कर सकते हैं। एक तो है अगर आपके पास कैश है, जो कि सबसे बेहतर है, Option Wheel Strategy का प्रिंसिपल वही कहता है कि आप उस शेयर को उस समय खरीद लीजिए, क्योंकि Cash Secured Put का मतलब है I believe that आपके पास उतना कैपिटल है, इसीलिए आपने Cash Secured Put सेल किया है। कृपया अगर विदाउट कैपिटल आप कोई भी पुट सेल करते हो वो Cash Secured Put नहीं होगा, it will be considered as a naked put sell which is extremely dangerous, और इससे आप दूर रहिए। हाँ, तो दूसरा उपाय क्या रहा? एक तो रहा पहला वाला तो मैं बोला कैश में खरीद लीजिए। दूसरा यह है अगर आप कैपिटल प्रिजर्वेशन करने के लिए थोड़ा टाइम लेना चाहते हो, आप एक Future बाय कर लीजिए नेक्स्ट सीरीज का। अगर दिसंबर में आपका cash secured put in the money हो गया है, उसका जो लॉस होने का हो गया है, तो आप उसका एक Future बाय कर लीजिए और उसके अगेंस्ट में आप कॉल ऐसा सेल कीजिए जो लॉस आपका इन the money में हुआ है तो उसके आसपास आप कवर कर ले, या उससे ऐसा है कि उससे भी थोड़ा प्रॉफिट भी हो जाए। Not only आपका पोजीशन, not only आपका लॉस मेकअप हो जाए, थोड़ा प्रॉफिट भी हो जाए। तो वो सोच विचार करके उस जो Future आप बाय किए हो उसका आप कॉल सेल करोगे।
जैसे कि मैंने किया, मैं दिसंबर में 410 का कॉल सेल किया था, लेकिन जनवरी सीरीज के लिए मैं 400 का कॉल सेल किया हूं। इसमें क्या सीख मिलता है कि कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि जब भी आप कोई पोजीशन ले लेते हैं तो इमीडिएटली वो लॉस में आ जाता है। तो क्या उस समय करना चाहिए? मेरे हिसाब में उस समय करना नहीं चाहिए, क्योंकि लॉस दोनों तरफ से होगा, क्योंकि जब तक टाइम डीके नहीं हुआ होगा, अगर आप एक्सपायरी वीक तक इंतजार नहीं कर पाते हो तो उस समय ज्यादा आपका नुकसान होगा। एक्सपायरी वीक में आपका जो नुकसान है वो कम हो जाएगा, जो अमाउंट उस समय था वो अमाउंट कम हो जाएगा। तो हमेशा मेरे हिसाब में एक्सपायरी वीक तक रहना चाहिए, इंतजार करना चाहिए, यद्यपि बीच में लॉस हो जाए। हो सकता है कि आप प्रॉफिट में भी आ जाए। मेरे साथ ऐसा कई बार हुआ है जो मिडिल ऑफ the month मेरा लॉस था, लेकिन मैं इंतजार जब किया बाद में वो प्रॉफिट में आ गया। और उसके अलावा जो Option Wheel Strategy है उसमें भी यही है हिदायत, उसमें भी प्रिंसिपल यही है कि you don't have to do a day trading. आपका जो भी हुआ वो फिर एक्सपायरी वीक में जो पोजीशन आता है या एक्सपायरी डे तक भी आप इंतजार कर सकते हो, आपको करना चाहिए to take the maximum advantage of the situation. तो इसके लिए पेशेंस का जरूरत होता है। तो पेशेंस का फायदा क्या होता है ये मेरा अगला स्लाइड में देखिए, आपको दिखा रहा हूं। So why should you have patience, ये एक बहुत ही बेहतरीन मैं एग्जांपल आपको दिखा रहा हूं, जिसको कि मैं थोड़ा मेरा पिछला वीडियो में भी बताया था। ये रहा माइंडट्री का। माइंडट्री का ये जो ट्रेड में लिया था एक महीना पहले 24/11/2020 को, और मैं रखा एक्सपायरी वीक के आसपास करीब एक महीना मैं उसको रखा। रखने से मुझे फायदा यही रहा कि जो मेरा माइंडट्री का जो Future था वो 1438 से बढ़कर 1520 हो गया और मेरा टोटल प्रॉफिट रहा उसमें 65,200 का। और जो मेरा Covered Call का जो कॉल था 1500 का, वो डीके होते होते हुए 24 नवंबर से लेकर 22 दिसंबर को जो मैं स्क्वायर ऑफ किया, तब तक वो सिर्फ 90 पैसा का लॉस रह गया था मेरे लिए। तो उसका फायदा होता है जब आप Option Wheel Strategy के हिसाब में आप इंतजार करते हो, पेशेंटली इंतजार करते हो ट्रेड कहां जा रहा है, तो यही उसका फायदा है। तो मेरा लॉस रहा ओनली 720 रुपीज, तो टोटल मेरा फायदा हुआ था करीब 64,000 का। ये रहा जो Option Wheel Strategy का जो मैजिक है इंतजार करने का। लॉस भी हो तो कम लॉस होता है और प्रॉफिट हो तो ज्यादा प्रॉफिट होता है। ये रहा विथ एग्जाम्पल। अब आपसे विदा लेने के पहले मैं यही कहूंगा, जैसे कि मैं रेगुलरली कहता हूं कि प्लीज कृपया आप मेरा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए तो प्लीज सब्सक्राइब करें और जरूर अगर कुछ कमेंट लिखना है, कोई क्वेरी है, आप मुझे जो अपना कमेंट बॉक्स है यूट्यूब का वहां दे सकते हो, या जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं ट्विटर में या व्हाट्सएप में उसमें भी आप दे सकते हो। व्हाट्सएप में मैं मेंबरशिप बढ़ा नहीं सकता क्योंकि उसका लिमिटेशन है. तो बाकी आप जुड़ना चाहते हैं, जैसा कि मैंने कहा, आप मेरे ट्विटर में आप जुड़ सकते हो या मेरा टेलीग्राम में भी आप जुड़ सकते हो। और इसी के साथ फिर एक बार मैं आप सबको इसी साल का बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हुए विदा लेता हूं। नमस्कार।